जी हाँ दोस्तों, bigg boss 17 के घर से ऐसी रूह कांप जाने वाली खबर सामने आई है जिसे सुनकर आपको चिंता हो जाएगी ankita lokhande और विक्की जैन के रिश्ते को लेकर, क्योंकि ये रिश्ता जो है अब टिकने वाला नहीं है बिल्कुल भी, क्योंकि ankita lokhande ने लड़ते झगड़ते हुए विक्की जैन से ऐसी बात कह डाली है नेशनल टीवी पर जिससे अब उनकी सास और ननद पर एक बार फिर से उन दोनों को ट्रोलिंग का सामना जो है करना पड़ सकता है, क्योंकि Ankita ने कुछ ऐसा कह दिया है लड़ते लड़ते विक्की जैन से जिससे विक्की जैन भी काफी ज्यादा खपा नजर आ रहे हैं। आखिर क्यों ankita lokhande की सास और ननद जो है विक्की और Ankita का तलाक करवाने की वजह बन रही है, क्यों वो चाहती हैं कि ये रिश्ता ना टिके, इसकी जानकारी भी जो है हम आपको देने वाले हैं, क्योंकि खबर ही कुछ ऐसी आई है इस वक्त की bigg boss 17 के घर से Ankita और विक्की जैन के रिश्ते को लेकर। तो चलिए आपको डिटेल में बताते हैं आखिरकार लड़ाई झगड़े में क्या कुछ कह दिया है क्यूट कपल ने एक दूसरे को। दोस्तों, reality TV show bigg boss season 17 में ankita lokhande और विक्की जैन ने दर्शकों को जमकर एंटरटेन किया है, ये बात अब भली भांति जानते हैं। कुछ लोग पसंद करते हैं इन दोनों को तो कुछ लोग नापसंद भी करते हैं, तो कुछ लोग कह रहे हैं कि एक्टिंग कर रही है फेम के लिए, कोई ड्रामा कर रही है, रोज का इसका ड्रामा है, हर एक मिनट के बाद इसका ड्रामा शुरू हो जाता है। खासतौर पे Ankita का ये लोगों का, पब्लिक का जो है मानना है, कुछ लोगों का, तो कुछ लोग प्यार भी करते हैं और यहाँ तक कि विनर के रूप में ankita lokhande को देखते भी हैं। वहीं आपको बता दें टीवी के इन दोनों कपल को जो है पर्सनल लाइफ से लेकर गेम में उनकी परफॉर्मेंस तक सब कुछ उन्होंने दर्शकों के अटेंशन लेने के लिए जो किया है वो अपने आप में चौंका देने वाला है। अब सोशल मीडिया पर एक और वीडियो सामने आया है जिसमें ankita lokhande को अपने पति विक्की जैन से लड़ते झगड़ते देखा जा सकता है। इस वीडियो में जो है आपको बता दें ankita lokhande ने अपने पति से कुछ ऐसा कह दिया जो फिर एक बार फिर से उनकी सास को और उनकी ननद को उनके खिलाफ बोलने का जो है फैंस को मौका दे दिया गया है। असल में आपको बता दें हुआ क्या, दोनों के झगड़ों के बीच में ankita lokhande और विक्की जैन गार्डन एरिया में बैठे हुए नजर आ रहे होते हैं। जब विक्की जैन को मनारा से हंसी मजाक करते देखा देखकर जो Ankita का पारा चढ़ जाता है, आंखें दिखाती है, गुर्रा गुर्रा कर जो है अपने पति को देखती है। ankita lokhande हमेशा की तरह अपने पति का अटेंशन लेने की कोशिश करती हुई जो है टकटका कर देखते हुए, आंखें निकाल कर देखते हुए जो नजर आती हैं और मुंह फुला लेती हैं। विक्की जैन जब आकर उनसे पूछते हैं कि आखिरकार भाई हुआ हुआ तो हुआ क्या, क्यों ऐसे घूर घूर कर देख रही थी, मुझे खाएगी क्या, तो इस पर ankita lokhande हमेशा की तरह बिना कोई सीधा जवाब दिए वहां से उठकर चली जाती है गलत तरीके से। इतना ही नहीं, ankita lokhande सोफा से उठकर अंदर चली जाती हैं और विक्की जैन वापस जाकर अपनी जगह पर लेट जाते हैं। जब ankita lokhande ने देखा कि विक्की उन्हें अटेंशन नहीं दे रहा तो वह फिर वापस आती हैं और उनसे जाकर अपने बर्तन धोने को कहती हैं। विक्की उन्हें आदेश ना देने के लिए कहते हैं क्योंकि वह अब कप्तान नहीं है। Ankita को यह बात बुरी लग जाती है, लेकिन विक्की अपना पॉइंट रखने की कोशिश करते हैं। बातें दोस्तों यही नहीं थम जाती है। आपको बता दें एपिसोड में यह भी दिखाया गया कि बर्तन साफ करते हुए विक्की जैन फिर एक बार ankita lokhande के सामने अपना पॉइंट रखने की कोशिश करते हैं और उन्हें समझाते हैं कि जब वह चार लोगों में बैठे होते हैं तभी वे आकर उन्हें क्यों रोकती टोकती है। इस पर Ankita सफाई देती है कि चाहे दो लोग हो या फिर चार लोग हो, चाहे सारी दुनिया बैठी हो, उनकी यह आदत है, हैबिट है, वो नहीं बदल सकती। विक्की कहते हैं कि Ankita हमेशा उन्हें दो लोगों के सामने शर्मिंदगी महसूस जो है कराती रहती हैं। इस पर Ankita भड़क जाती है और हाथ जोड़कर कहती हैं कि अब मैं जा रही हूं तेरी जिंदगी से, तू देख ले तुझे क्या करना है। Ankita यहीं नहीं रुक जाती है, बोल बच्चन करते हुए Ankita जो है आगे ये भी कहती है कि जब से तेरी मम्मी आई है शो में तब से मेरा मन जो है बेचैन है, विचलित है, मैं कुछ सोच नहीं पा रही हूँ, बल्कि मेरी लड़ाइयाँ जो है बढ़ गई है। सीधी तरह से पॉइंट जो है अपनी सास पर करती हैं ankita lokhande और कहने की यही कोशिश कर रही हैं कि तेरी माँ की वजह से जो हमारी लड़ाइयाँ बढ़ रही हैं। लेकिन शो में देखा जा सकता है कि शुरू से लेकर अब तक Ankita जो है भड़कती रहती है हमेशा बेवजह विक्की जैन पर, और इस तरह से अगर उनका बर्ताव रहा तो विक्की ने कई बार कह दिया कि हमें अलग ही हो जाना चाहिए, अलग ही रहना चाहिए। हो सकता है Ankita जिस प्रकार से तलाक मांगती आई है झगड़े झगड़े में कहीं ये रियलिटी में ना बदल जाए। और वैसे भी कई इंटरव्यू में ये कह चुकी हैं ankita lokhande की सास कि वो इस शादी के खिलाफ थी, बिल्कुल भी पसंद नहीं कर रही हैं और आग में घी डालने का काम तो bigg boss 17 के घर में आकर उन्होंने कर ही दिया है और तब से जो है लड़ाई बढ़ती जा रही है ankita lokhande और विक्की जैन की। Ankita ने खुद कहा है लेटेस्ट एपिसोड में अपने पति विक्की से। वहीं ननद जहां पूरी दुनिया सपोर्ट कर रही है ankita lokhande को, तो वहीं ननद जो है बिल्कुल भी सपोर्ट करते हुए नहीं दिखाई दी, बल्कि अपनी मां को सपोर्ट करते हुए दिखाई दी। जब वो bigg boss 17 के घर में गई थी, ननद ने बिल्कुल भी Ankita की तरफ जो है सपोर्ट नहीं दिखाया, अपने भाई को सपोर्ट किया लेकिन Ankita को बिल्कुल भी जो है सपोर्ट नहीं किया है। वेल दोस्तों, आपको क्या लगता है, क्या Ankita और विक्की का रिश्ता जो है बिग बॉस के घर से बाहर निकलने के बाद टिकने वाला है या नहीं? जो भी आपकी राय है इसे लेकर अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। साथ ही हर लेटेस्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।